छात्रों, गुड मॉर्निंग। आज हम कक्षा छः विज्ञान में सातवें पाठ का अध्ययन कर रहे हैं। इसमें हम तने के बारे में कल अध्ययन कर रहे थे। कल हमने एक क्रियाकलाप का अध्ययन किया जिसमें एक साग पादप के तने को लेकर के, साग पादप को लेकर के उसके तने को हमने काट लिया था और उसको रंगीन पानी में, यानी एक गिलास में हमने आधा जल पानी का लेकर के उसमें लाल रंग की स्याही की टिकिया डाल दी थी, उसमें उसका रंग लाल हो जाता है। अब कुछ समय पश्चात हमने अवलोकन किया कि जो ये पादप है, इसकी शाखाओं का अवलोकन करते हैं। क्या इस शाखा के कुछ भाग लाल नजर आते हैं? तो हमने देखा कि तने में रंग ऊपर चढ़ जाते हैं। तना है ना, ये तना बीच में दिखाई दे रहा है, इस तने के अंदर ये जो लाल रंग है ये ऊपर चढ़ता है। अगर इसे लंबे समय तक रखा जाए तो पत्तियां और सिराओं में भी यह रंग आ जाता है। और ये जिनकी पत्तियां हैं, इन पत्तियों में भी कैसा था, हल्की लालिमा आ जाती है, यानी लाल रंग, लालिमा, लालिमा आ जाती है, लालिमा में हल्का लाल रंग सा इसमें हमें दिखाई देने लग जाता है। तो आप बता सकते हैं कि ये लाल रंग यहाँ तक कैसे पहुँचा। कल हमने बताया था कि इसमें जाइलम और फ्लोएम, तने में भी दो उत्तक होते हैं, जाइलम और फ्लोएम। वो जो जड़ों द्वारा अवशोषित जल और खनिज लवण होते हैं उनको पौधे के भिन्न भागों तक पहुंचाने का कार्य करते हैं और पत्तियों द्वारा बनाए भोजन को पौधे पत्तियों से लेकर के और जड़ तक पहुंचाने का कार्य करते हैं भोजन को। तो इस प्रकार ये जो तना है ये अवशोषित खनिज लवण और जल को ऊपर पहुंचाता है और पत्तियों द्वारा बनाए भोजन को जड़ तक पहुंचाने का ये कार्य करता है। कौन करता है? ये तना करता है। दूसरा तना पौधे को मजबूत आधार प्रदान करता है। तना पौधे क्या करता है? मजबूत आधार। इस तने के सहारे से ही पौधा ऊपर स्थायी रूप से हमें खड़ा हुआ दिखाई देता है। नहीं, जमीन पर खड़ा होने के लिए पौधे को सहारा देने का कार्य कौन करता है? तना करता है। कौन करता है? तना करता है। अब इसमें दिखाया गया कि जो पौधे का तने के ऊपर जल चढ़ना और ये चढ़ता कैसे, तने के खुले सिरे का विवर्धित दृश्य इसमें दिखाया गया है। देखिए इसमें जो बीच में आपके फूल सी आकार की आकृति दिखाई दे रही है, बीच बीच में से गोल गोल से लाल रंग की दिखाई दे, ये वह भाग है तने का जो जल का अवशोषण करता है और अवशोषित जल को ऊपर की ओर पहुंचाने का कार्य करता है।
ये भाग जल को ऊपर की ओर पहुँचाने का कार्य करते हैं, जो बीच में आपको ये लाल लाल रंग का जो पार्ट्स से दिखाई दे रहे हैं, ये जाइलम है जो तनों क्या करते हैं, नीचे से जो जड़ों द्वारा अवशोषित जल है, खनिज लवण है, उनको पत्तियों तक पहुंचाने का कार्य करता है। तो इनके माध्यम से जो पानी है ऊपर तक पहुंचता है, खनिज लवण है ऊपर तक पहुंचते हैं और इसी के कारण तने का रंग और जो पत्तियां हैं उनके रंग में भी थोड़ी लालिमा सी आ जाती है। यदि हम लाल रंग के जल को इसके अंदर, या लाल रंग के अंदर हम पौधे को रखते हैं तो जल में। इसके बाद है, इस क्रियाकलाप में हमने देखा कि जल तने में ऊपर की ओर चढ़ता है। जल क्या होता है? जल तने के द्वारा, ये क्रियाकलाप हमें क्या बताता है कि देखने वाला हम इससे पता लगा हमें कि जल तने में ऊपर की ओर चढ़ता है। किधर चढ़ता है? तने में नीचे से ऊपर की ओर इस प्रकार गति करता है। तने के जो बीच का पार्ट आप देखा, इसमें जल ऐसे ऊपर की ओर चढ़ता है, अर्थात तना जल का संवहन करता है। जल का क्या करता है? तना जल का संवहन करता है, अपने संवहन यानी गति करता है। तने में क्या आता है? जला जो तना है जल का संवहन एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाता है, एक स्थान से एक स्थान से और दूसरे स्थान पर ले जाता है, दूसरे स्थान पर ले जाना, ले जाना, ये क्या है? ये संवहन है। तो ये जल का संवहन करता है नीचे जड़ों से और पानी का अवशोषण कहाँ लेता है? ऊपर पत्तियों तक पहुंचाने का कार्य करता है। आगे देखिए, लाल स्याही की भांति जल में विलीन, विलीन माने घुलने वाले, विलीन माने घुले हुए, जल में विलीन घुले हुए पदार्थ होते हैं, वो कौन से? खनिज पदार्थ हैं। और जल के साथ तने के ऊपर पहुंच जाते हैं। जैसे जैसे जल ऊपर की ओर जाता है, इसमें जल में घुले हुए जो खनिज पदार्थ होते हैं वो सब कहाँ पहुंच जाते हैं? तने के साथ ऊपर पहुंच जाते हैं, शाखाओं और पत्तियों तक पहुंचते हैं।
और यह जल ही पत्तियों में पहुंच करके प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को संपन्न कराते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में आपने पढ़ा कि पौधे की पर्णहरित युक्त कोशिकाएं, पत्तियों के पर्णहरित युक्त कोशिकाएं सूर्य के प्रकाश, जल एवं कार्बन डाइऑक्साइड की सहायता से अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करती हैं। यह क्रिया क्या कहलाती है? यह क्रिया प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। क्या कहलाती है? प्रकाश संश्लेषण, संश्लेषण कहलाती है। इसी कारण पौधा पादप जो होते हैं क्या होते हैं? स्वयंपोषी होते हैं, अपना पोषण स्वयं कर लेते हैं, अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं, इसलिए स्वयंपोषी कहलाते हैं। आगे अब आ रहा है अगला पार्ट, तने के बाद क्या है? पत्ती। अगला पार्ट क्या है? पत्ती। पत्तियां के बारे में अब आगे दिया है। ये पत्ती आपको, आपने कभी पीपल की पत्ती, नीम की पत्ती, शीशम की पत्ती, इस प्रकार की विभिन्न प्रकार की पत्तियां आपने देखी हैं। अपने आसपास के पौधों की पत्तियों को देखकर और अपनी नोटबुक में उनके चित्र बनाने, क्या बनाने? उनके चित्र बनाने। किसे बनाने हैं? नोटबुक में। जो भी पत्ती आप देखते हैं आपके आसपास परिवेश में, जिन पौधों को आप जानते हैं उनकी पत्तियों का बना चित्र बनाने का प्रयास करेंगे आप। क्या इन सभी की आकृति और आकार रंग एक जैसे हैं? तो आप पाएंगे कि इन सब पत्तियों का आकृति है या आकार है सबका अलग अलग होता है। हर पौधे की पत्ती का जो आकार होता है वो अलग रंग का होता है और रंग लगभग सबका एक जैसा होता है। हरे रंग की पत्तियां होती है। रंग की पत्तियां एक रंग की होती हैं, लेकिन आकृति आकार अलग अलग होते हैं। आकृति आकार कैसे होते हैं? ये दोनों मिल करके आकृति और आकार तो कैसे होते हैं? आकृति और आकार ये क्या होते हैं? ये अलग अलग होते हैं। ये अलग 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 होते हैं। कैसे होते हैं ये? अलग अलग। आकृति अलग होती है और इनका आकार अलग होता है, लेकिन रंग एक जैसा है। रंग कैसा है? रंग इनका रंग एक जैसा है। कैसा है रंग? इनका रंग है, ये रंग एक जैसा है, रंग एक जैसा है इनका। रंग कैसा है? एक जैसा। इस प्रकार हम देखते हैं कि इस तने में ये कहाँ जुड़ी होती है सभी? तने के, यह तने से जिस भाग पर जुड़ी होती है, पत्ती का वह भाग जिसके द्वारा वह तने से जुड़ी होती है, पर्णवृंत कहलाता है। क्या कहलाता है? पर्णवृंत कहलाता है। जहाँ जिस भाग से पत्ती तने से जुड़ी हुई होती है, वह भाग क्या है? पर्णवृंत कहलाता है। और पत्ती के चपटे हरे भाग को फलक कहते हैं। जो ये हरा भाग आपको ऊपर का दिखाई दे रहा है, ये भाग, ये क्या कहता है? ये चपटा भाग जो होता है, ये क्या कहलाता है? फलक कहलाता है, फलक। ये अब आप अपने आसपास के पौधों की पत्तियों में इन भागों की पहचान कर सकते हैं कि क्या सभी पत्तियों में पर्णवृंत होता है। आप देखेंगे अधिकतर पत्तियों में ये पर्णवृंत होता है। जहाँ टहनी से ये पत्ती जुड़ी हुई है, ये क्या है? ये पर्णवंत कहलाता है। ये तना है, ऊपर से नीचे को ओर आ रहा है, क्या है ये? तना है। और इस तने के साथ जहाँ से पत्ती जुड़ी है, ये क्या कहलाता है? पत्ती का यह भाग पर्णवृंत कहलाता है। तने का भाग नहीं है, ये पर्णवंत पत्ती का भाग है, पत्ती से जुड़ी हुई है। अब पर्णवंत के पश्चात इसमें देखिए, इस डायग्राम में आप देखेंगे कि यहाँ बीच में से कुछ भाग से यहाँ इस प्रकार की रेखाएँ से इधर चल रही हैं और जो दाएं बाएं इधर आ रही हैं, इस प्रकार आ रही हैं। इसमें हमें दिखाई नहीं दे रही है डायग्राम में, लेकिन आप देखिए इस प्रकार से चल रही हैं। इन्हें कहते हैं सिराएँ। क्या कहते हैं इनको? सिराएँ, सिराएँ, सिराएँ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सिराएँ कहते हैं। ये सिराएँ जो ये बीच की है, इसे कहते हैं मध्य सिरा। बीच की क्या बोलते हैं? मध्य सिरा, मध्य सिरा। बीच वाली को मध्य सिरा और इससे निकलने वाली हैं इनको सिराएँ हैं। और ये सिराएँ इस पत्ती का एक रूप या आधार प्रदान करती हैं। आगे देखिए, पत्ती के विषय में और अधिक जानकारी हम प्राप्त करने के लिए क्या करते हैं, इनकी छाप लेते हैं। छाप लेने के लिए क्या करते हैं, आप एक दो कागज़ लेते हैं, उनके बीच में पत्ती को रख करके और जो ऊपर का कागज़ होता है उसके ऊपर हम पेंसिल से उसको ऊपर पेंसिल को थोड़ा तिरछा करके रगड़ते हैं, तो आप देखेंगे कि उस पत्ती की छाप आपके ऊपर वाले कागज़ पर बन जाती है। तो पत्ती के विषय में अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए हम उसकी छाप लेते हैं और सोचते हैं कि यदि पत्ती विशेष, क्या पत्ती विशेष छाप नहीं छोड़ सकती, तो यह क्रियाकलाप आपको पुनर्विचार करने, पुनर्विचार नहीं, दोबारा सोचना, दोबारा दोबारा सोचने को, दोबारा सोचना, विचार करना के बारे में मजबूर करते हैं। हम उसके बारे में सोचते हैं दोबारा से कि ये क्या है। अब हम देखते हैं कि ये जो पत्ती का जो ऊपर का छाप बनता है उसके आधार पर हम सब पत्तियों के बारे में जान जाएंगे कि जो सब पत्तियां हैं उन सब का आकार कैसा होता है, भिन्न भिन्न होता है। अब आप एक पीपल की पत्ती, एक बरगद की पत्ती, एक नीम की पत्ती, इनके बारे में ही हम देखते हैं तो हमें इनकी बाह्य आकृति के बारे में पता लग जाता है कि इनकी आकृति अलग-अलग प्रकार की है। इनकी आकृति कैसी है, एक जैसी नहीं है। तो आज आपका ये टॉपिक अपना कंप्लीट हुआ। इसके बाद हम कल अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।